देशते प्रदान मंत्री मानियोग नरिंदर मोधी जी दे ग्रैव इखे सारियां संस्थामा दे साड़े तार्मिक संस्थामा और देशतियां प्रमानिस हस्तियां अज जिते कठे होई याने साथि एहंगे जी ऋडिजियां दात olmे कर देखाता अक्षिद जीयां तुकर बाहने आ है evolving जीए हमकर्षाद्क सब तो नहीं कर पाता हूं लेकिन जितना कर पाता हूं उसी से मुझे आशिरवाद मिलते हैं और में कर और ज्याजा करने का मन करता है नीचे छुना नीचे जीए कुछ भी नीचे नीचे छुना जीए शरी गुरु गोविंद सिंग महराज जीदा अभार व्यक्त करदा जिनाने पारतनों माननिये मौदी जी जैसे प्राइम मिनिस्टर दिते हैं कि आप पहले हमारे देश के माननिये प्राइम मिनिस्टर जी हैं जिन्होंने शाहबजादों के समान को हर हृदे तक पुचाने का एक सफल प्रियास किया है मैं सोचता हूँ आपका रिदे एक सिख रिदे है कि अमरसर में आपको मिलेते जी उसके बाद आज मिलेते जी कितना साल हो गया जी हमारे यहां गुजरात में तो कहा जाता है कि जब संतों की महापूरसों की चरण रज आपके घर में पढ़ती है तो आपका च्छीवन धन्य हो जाता है तो आज आपकी चरण रज मेरे घर में हुई है यह मेरा सौक भागए है मुझी जी बढ़ी किर्पा है आपकी जो आप कर रहे हो परमात्मा हम तो द्वा करने आया है कि आपको और काकत मिले और सिक्खों को जो हम सारी उमर यह था कि हमारा भी कुछ देखे का आप कर रहे हो इसे जैदा करो परमात्मा आपका बला करें यह देश कोई 47 में पैदा नहीं हुआ है जी हमारे गुरु महराजों ने कितरी तपस्या की है इमर्जंसी में बहुत बड़ा हमारे जुल्म हम सब पे हुआ और मैं तो बराबर पता है उसमा है अजयाब में जो सत्यागरह हुआ था इमर्जंसी के खिलाब तो बड़ा अजभूत था जी अब मैं उसमें अंडरगाउंट रहता था तो अंडरगाउंट रहना है तो कुछ कपड़े उपड़े बदलने पड़ते थे तो मैं सीखे के कपड़ में रहता थी मैं पगड़ी सेवाज मुझे करनी आज़ी है अब मुझे बताई है साथ कोरोना में या आप ही लोग है जिनको औक्सिजन का लंगल लगाने का मन कर गया यह चोटी बात नहीं जी अब मुझे बताई अफगानिस्तान सा इतना अभी भी हमारा कोई महां हुआ हो जहाना आना शुरू नहीं हुआ है लेकिन गुरु गुर्ण साहब सम्मान से वापिस आना चाहिए तो हमने उस व्यवस्ता की दुनिया के देशों से बात की कि यहां तक लाने के लिए स्पेशल प्लेन का प्रभंद किया और मैंने मेरे मंत्रियों को कमाना कभी देखिए सिर्जी भी गये हैं हर्दीपूरी जी गए长ar परो गुरुगर्ण साहब को लेकर साथ सम्मान के साथ क्योंकि में मानता हूं चीए यह हमारे जीवन की बहुत उनमोल रत्न है घुजरात का होने के नाते हमेशा कहता हूं कि मेरा तो आप लोगों से खूल का रिष्टा है क्योंकि गुरु गोईन सेंच जी के जो पहले पंच प्यारे थे उसमें एक मेरे गुजरात का द्वारिका का था जी गुरु नानक देव जी के जीवन में साब उन्होंने जीवन की साधना का सबसे ज्यादा समय जहां भीताया वो स्थान हमारे पास नहीं हो एक 6 किलोमेटर दूर समझोता करके हम नहीं ला सके था मैंने भी डिप्लोमेटिक चैनल शुरू की कम से कम क्योंकि दूर्बिन से साब सब लोग मैं भी दूर्बिन से देखता था पहले जब पच्चा पे रहता था तो मेरा मन करता था कुछ तो करें ऐसा पवित्र काम था गुर्माराजों का असिरवाद था कि हो गया है और इतने कम समय में जो वहां आमने जगा बनाई है आप मैंसे बहुत लोग गए हैं इतने कम समय में इस रधा के बेना नहीं होता है जी तो मैं आपको कहता हूं यह घर आपका है मैं भी आपी क चलते चलते आया हूं का चलते चलते की गुर्द्वारे चला जाओं अमादेर वीडियो भालो लगले लाइक एबंग शेर कोरूं कमेंट सेक्षेन एगे जानान अपना देर मता मत आड़ो वीडियो पे ते आमादेर चैनेल सब्सक्राइब पोरूं एबंग प्रोती में ते हबरेर अपडेट पे ते प्रेस कोरूं बेल आइकोन